नमस्कार आदाप सात्यों आज मैं आ चुका हूँ मदर्सा पठ्रनान कुरेशियान दाइरह के इंदर जो ग्राम दाइरह में रजिस्टर्ट मदर्सा है पहले ये मदर्सा जब मैं यहाँ पे टीचर हुआ करता था 175 बच्चे पड़ते थे और बच्चों को पोस्ता हार भी मिलता था और यहाँ पे सरकाली टीचर भी दो कर्मून आते आज मदर्से की अलत बहुत बुरी बने हुए है यहाँ पे पिल्ले दो टीचर से सवाई मादो कुझी लेगे जोनों का ट्रांसपर हो गया और बच्चों क अब मदर्सा में इस ट्रेम बच्चे नहीं है और अफिशाब जो अर्भी उर्दू की बढ़ाय करने वाले हैं मदर्सा बोर्ड की तरफ से कोई भी टीचर यहां पर मौजूद नहीं है मैं मदर्सा बोर्ड के जो अध्यक्षे हैं MD चोपदार उनसे निवेदन करना चाहू जाओंगा कि मदर्सा के अंदर कर प्रदेश चाहूंगा उर्दू शिक्सेंग के प्रदेश सद्यक्ष आमिन क्याम ख्यानित जो मेरे मित्तर भी उनसे निवेदन करना चाहूँगा कर प्या इस मामले को संग्यान में लें और यहां पर टीचर भी जूआने की कर्प्या करे मैं अंदर का आपको माहूल दिखाऊंगा क्या है केमरा में मुशा के साथ में आरिफ अंदर आओ जब मैं यहां पर टीचर था तब यहां पर यह किचन थी हमारी वह यहां पर रोटिया बनती थी दाल बनती थी पोसार बनता था चाउल बनते थे और जो पोसार का मीन हो इसके अनुशार ही खाना बनता था उदर दिखाऊ आपके मेरा में अंदर से दिखाऊ अब देखो आप किचन की आल देखी आप देखी आप यह वीरान हो गया कुतने साल से पड़ाए साही कोई चाप है नहीं कोई टीचर नहीं कुछ नहीं वेवस्ता पानी की टंकी ए इसमें बच्चे पानी पीते हैं और पहले मेरे टाइम में ये टंकी हुआ करते ही इसमें पानी बढते थे और बच्चे पीते थे और दूसरी जो बड़ी समस्य है इसमंदर से कि यहां पे टोलेट की विवस्ता नहीं है बच्चियां पढ़ती हैं बच्चे पढ़ते हैं वो कहां जाएं यह जो कीकरे दिखिरें इनके पीछे जाते हैं और यहां पर टॉलेट भी जरूर ओरना चाहिए और मैं आपको ले चलता हूं अंदर जहां आप इसाफ बच्चों को अरभी पढ़ा रहे हैं आएए मेरे साथ अब ही मैं एंटर कर चुका हूं मदर्शा पटानान क्वेश यां दायरा के अंदर देखिए यह बोर्ड बना हुआ है फेले टीचर यहां पर पढ़ाया करते थे इस बलेक बोर्ड पर चोक से पढ़ाते लिकाते थे और मैं भी इसका एक इसार रहा हूं एक साल तक मैंने भ तो लागू थी पोस्टार बनता था बच्चे भी बहुत थे लेकिन आज टीचर की उदाशीन था क्या कारण है यह हाल बना हुआ मदर सेगा कोई बच्चा नहीं है ना मंग कर नहीं है बच्चे ड्रोप आउट होड़े मैं निविदर करना चाहूंगा एमडी चौबदार स आप से करप्या टीचर यहां बेज़े और मैं नहीं कमेटी बनाऊंगा मदर सेगी और मैं देख रहे करूंगा मंतर सेगी आप तो सरकाली टीचर मदर से खन्मों अड़ते हैं उनको यहां पर बेज़िए देखिए मेरे टाइम में मेनु था रोटी सब्जी बनती थी मंगल ओर दाल चाँबल अपिशाइदि के साथ बुद्वार को खचिडी दाल चाँवल बुरोबैं टाल बटी और सनिवार को शादा सब्जी यह मीनू था मेरे शाय में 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 तीचर हो अब इस में गदो वो अंदर वारे पॉर्टसर मिल दे चलता हूं जहां पर बच्चे अर्भी की पढ़ाई कर रहे हैं इस समय जो बच्चे आते हैं टोटल आप इनकी स्ट्रेंट देख सकते हैं करीब वन तूटल फवार्व यह बच्चों को बढाएं यह बच्चे अर्भी पढ़ते हैं यहां पर पर चोटे चोटे बच्चे हैं और आपी साब बहुत मेंती हैं चाल साल से हम से जुड़े हुए हैं मंदर स्था के इंदर बच्चों को अर्भी शिखाते हैं और यहां पे निवेद में करना जाओंगा हैं पंखे भी लगा दिये जाएं तो अच्छा बच्चे गर्भी में बेट जाएं आप और पेजल की विवस्ता कुछ भी नहीं है नही चाल साफ आपका नाम क्या मैं अपसा आप कितने सालव से आप दाएरे के इंदर सेवाई दे रहे हैं वैं चार साल से मतल से कहांड़े के लिखमत हंजाम दे रहा हूं और सर यहां पे जो बोल जाता है कि मतलतों के अंदर इंदी, इंग्लिस, उर्दू नहीं पढ़ा जाती चैसे टीचर ही नहीं है आप तो अरबी के इल्म तारीब अरबी पढ़ा सकते हैं तो यहां पे इंदी, इंग्लिस और मेहत का टीचर भी होना चाहिए ना होना चाहिए यहां पर और बहुत पुराना यह मदर्सा है सदियों पुराना मदर्सा है और मदर्से की इसकी एक तारीख है कभी यह जमाना था कि लोग बाहर तक वहां पर बैच करके बाहर तक पढ़ते थे लेकिन आज हालत यह है कि यह 20 बच्चे, 25 बच्चे जहां पर इनको कुरान करीम की तालीम दे रहे है एक दो टीचर आये थे और आने के बाद में वो बच्चों पर कोई तवज्जे ना दी बच्चे दूसरे स्कूलों में कभी जा रहे हैं कभी नहीं जा रहे हैं कुछ ने पढ़ना चोड़ दिया है तो यह मदरसा बिलकुल वीरान हो गया है हम सरकार से अपील करते हैं कि यहां पर कोई टीचर आना चाहिए पूरी सुविदा होनी चाहिए जैसा इस मदरसे का पहले कभी माहौल था वही माहौल हम चाहते हैं कि अच्छी से अच्छी और बड़ी से बड़ी तालिम यहां पर होनी चाहिए अभी साथ जानकर देने के लिए बहुत सुक्रिया अभी मैं आपको दिखाता हूँ फरनीचर जो यहां पर पड़ा हुआ बच्छों के लिए अच्छा फरनीचर है अभी साथ फरनीचर है नहीं बच्छों के बेटने के लिए फरनीचर है अंदर कंपूटर भी रखा हुआ है देखो यह फरनीचर रखा हुआ है बच्छों के बेटने के लिए फरनीचर बड़ा अच्छा है उम्दा है लेकिन बच्चे नहीं, टीचर नहीं क्या फाईदा सकाए कुछ फाईदा नहीं होने वाला सका फाईचार तो है लेकिन टीचर नहीं मैं तो सरकाथ से निवेजन करना चाहूँगा करबिया मदरस्वा में टीचर वेज बेजे और बच्चों को तवज्जो दे क्योंकि ये मदर्सा राज़तान सिक्ष्य पोट से पंजीकर्ट मदर्सा है ऐसा नहीं कि पंजीकर्ट नहीं है अब पहले कि समय में यहां पे पोच्चार बनता था दो टीचर थे डेट सो बच्चे से एक सो पच्चे से अच्छा माहूल था बच्चे की शंक्या बढ़ रही थी लेकिन अब एकदम माहूल खराब हो चुगा है अब हमें मिलके गाउंवालों को मिलके शुदार करना है और सरकार से अपिल करूंगा करप्या यहां पर टीचर बेजे अब आपके दोस्त आरीप को अज़र देजे दन्यवाद